आपने महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक की कहानी तो बहुत सुनी होगी, लेकिन महाराणा प्रताप के पास एक हाथी भी था, जिसकी वीर गाथा भी चेतक से कम नहीं है। रामप्रसाद दुश्मनों के लिए अकेला कई योद्धाओं के बराबर था। वो अपनी सूंड में तलवार लपेटकर चलाता और सामने आने वाले हाथी घोड़ों को गाजर मूली की तरह काट डालता। हल्दी घाटी के युद्ध के समय उसने अकेले अकबर के तेरह हाथियों को मार डाला। इससे बादशाह इतना खौफजदा हो गया था कि उसने अपने सैनिकों को आदेश दे दिया कि भले ही इस युद्ध में राणा प्रताप बच जाए, लेकिन रामप्रसाद किसी भी सूरत में बचना नहीं चाहिए। उसने सैनिकों को सबसे पहले रामप्रसाद को मारने का हुक्म दिया। रामप्रसाद को पकड़ने के लिए सात हाथियों का चक्रव्यूह रचा गया, जिन पर चौदह महावतों को बैठाया गया। भयंकर गजयुद्ध हुआ, जिसमें रामप्रसाद ने अकबर के तीन हाथियों को मार गिराया। इसके बाद अकबर के सैनिकों ने रामप्रसाद को छोड़ उनके महावतों को निशाना बनाया और उसे विषैले तीरों से बिंध डाला। महावत की मृत्यु होते ही रामप्रसाद को बंदी बनाकर अकबर के सामने पेश किया गया। रामप्रसाद को देखकर अकबर की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने रामप्रसाद को अपना निजी सवारी घोषित कर उसका नाम पीर प्रसाद रख दिया। उसके खाने पीने की शाही व्यवस्था का आदेश भी दे दिया। लेकिन महाराणा प्रताप के गम में दुखी रामप्रसाद ने 18 दिन तक खाना नहीं खाया। अकबर इससे काफी क्रुद्ध हो गया और फिर शुरू हुआ यातनाओं का एक भयंकर दौर। रामप्रसाद को भालों से छलनी कर उस पर नमक छिड़का जाता, उसे रात भर सोने नहीं दिया जाता। इतनी यातनाओं के बाद भी रामप्रसाद ने शाही गद्दी को अपनी पीठ पर लादने नहीं दिया। अठारह दिनों की कठोर यातना सहने के बाद आखिरकार रामप्रसाद ने अपने प्राण त्याग दिए। रामप्रसाद की मृत्यु के बाद अकबर ने कहा कि जिस राणा की हाथी को मैंने अपने सामने झुका नहीं पाया, भला उस महाराणा प्रताप को कैसे झुकाऊंगा।